Hello everyone, tasty food and lifestyle with Utkarsha में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
देखो घुमा रहे अच्छा लग रहा है देखने से। है तीखी खट्टी मीठी chaat बनकर तैयार।
मैं हूं उत्कर्षा और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं खट्टी मीठी तीखी चटपटी आलू चाट की रेसिपी।
देखो घुमा रहे अच्छा लग रहा है देखने से।
जी हाँ फ्रेंड्स, chaat के नाम से ही हमारे मुंह में पानी आ जाते हैं, तो क्यों ना झटपट इस आलू चाट को घर पर बनाया जाए और बहुत ही आसानी से आप इस तीखी खट्टी मीठी चाट को बना सकते हैं।
है तीखी खट्टी मीठी chaat बनकर तैयार।
तो चलिए बिना देर के रेसिपी स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पर मैंने ले लिया है चार से पाँच उबले हुए आलू, उसे अच्छे से हमने छील लिया है, आलू के छिलके को निकाल लिया है, पील कर लिया है, उसके बाद इसे कट कर लिया है। तो आलू को जिस साइज़ में आप कट करना चाहें, छोटे बड़े, उस साइज़ में कट कर लें। और अब यहाँ पर मैंने एक पैन ले लिया है, पैन को हम गर्म कर लेते हैं। पैन जब गर्म हो जाए तब उसमें हम एक से डेढ़ छोटे चम्मच ऑयल डाल देते हैं और उसके बाद इसमें कटे हुए आलू को, उबले हुए कटे हुए आलू को हम इसमें डाल देते हैं और उसके बाद इसे हम अच्छे से क्रिस्पी करेंगे। तो फ्लेम को हमें करना है मीडियम और मीडियम फ्लेम पे इसे हम अच्छे से क्रिस्पी करेंगे। आलू जितनी अच्छे से क्रिस्पी होगी चाट उतनी ही टेस्टी लगेगी खाने में। तो आलू को अच्छे से क्रिस्पी कर लें, अच्छे से लाल होने तक। और यहाँ पर आप देख सकते हैं आलू जो है हमारी अच्छे से क्रिस्पी हो चुकी है, ये अच्छे से लाल हो चुकी है। तो अब इसे हम निकाल लेते हैं। तो हम गैस की फ्लेम को कर देते हैं बंद और उसके बाद इसे अब हम एक मिक्सिंग बोल में निकाल लेते हैं। आलू को हमने एक मिक्सिंग बोल में निकाल लिया है और अब हम इसमें डालते हैं एक बारीक कटी हुई प्याज और साथ ही हम डाल देंगे एक बारीक कटी हुई टमाटर। साथ ही अब हम इसमें डाल देंगे बिल्कुल हरी धनिया की चटनी है, बिल्कुल तीखी चटनी है ये, तो वो मैं डाल रही हूँ इसमें, ये तीखी चटनी है तो इससे चाट जो है वो थोड़ी तीखी लगेगी। तो एक बड़ी चम्मच मैंने इसमें हरी धनिया की तीखी चटनी डाल दिया है और अब मैं खट्टी मीठी चटनी डाल रही हूँ, वो है इमली की चटनी। इससे खट्टा और मीठापन टेस्ट आएगा। हरी धनिया की तीखी चटनी से ये थोड़ी तीखी लगेगी। और अगर ये आपके पास इमली की चटनी नहीं है, खट्टी मीठी चटनी, तो आप इसकी जगह पे टोमेटो सॉस डाल दें, वो तो घर पे रहते ही है। और साथ ही मैंने डाला है एक छोटी चम्मच चाट मसाला, एक छोटी चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर भी मैंने इसमें डाला है, वो स्किप हो गई है वीडियो में। और साथ ही हम डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक
वीडियो ऑन है। इसे हम मिक्स कर लेते हैं।
और लाल मिर्च पाउडर भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दें। और अगर आप इसे और तीखा चाहते हो और तीखा चाट चाहते हो तो आप हरी मिर्च को भी बारीक काट कर डाल सकते हैं। मैंने हरी मिर्च को नहीं डाला है बारीक काट कर, क्योंकि मेरी जो हरी धनिया की चटनी वो ऑलरेडी बहुत ही तीखी थी और साथ ही साथ मैंने लाल मिर्च पाउडर भी डाल दिया है, तो उसे ये थोड़ी तीखी हो गई है। और इमली की चटनी जो है वो खट्टी मीठी थी तो वो मैंने डाल दिया है। और साथ ही हमने डाल दिया है यहाँ पे सेव। अगर आपके पास ये सेव ना हो तो मिक्सचर हो, कुछ भी हो तो उसे भी आप जो भी भुजिया वगैरह मिक्सचर वगैरह हो उसे आप यूज़ कर सकते हैं।
हम इसमें सेब भी डाल देंगे, अच्छे से सेब भुजिया।
खाने में वैसे अच्छी ही लगती है, कुछ भी आप यूज़ कर लें।
और आप चाहें तो यहाँ पर बारीक कटी हुई हरी धनिया भी डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाला है। और इन सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और इन सभी को हम अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे अब हम सर्व करते हैं। करते हैं हम इसकी प्लेटिंग। तो इस तरीके से हम इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट में। और ऊपर से हम डाल देंगे थोड़ी सी बारीक कटी हुई प्याज, थोड़ी सी बारीक कटी हुई टमाटर और हम डाल देंगे ऊपर से सेब जो हमने यूज़ किया था, बारीक वाली सेब जो होती है ना, पतली वाली सेब, वो मैंने यूज़ किया है, तो वो हम डाल देंगे। तो ये लीजिए, ये खट्टी मीठी तीखी चटपटी आलू चाट झटपट बनकर घर पर तैयार है और कितनी आसानी से बन गई, बिल्कुल भी झंझट नहीं है इसे बनाना। जब भी आपको चाट खाने का मन करे आप इजीली इसे बना सकते हैं और बहुत ही टेस्टी लगती है, बहुत ही टेस्टी बनी भी थी ये चाट, बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल वाली चाट। तो आप इसे आसानी से बनाएं, घर पर कभी भी एंजॉय करें इसे बना करके। और मेरी रेसिपी अगर पसंद आई हो आपको तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। पास में जो बेल आइकन है उसे भी ऑन कर लें ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो मिलती हूँ फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.